बहू ने किया होगा। विद्या और राजेश अपने दोनों बेटे हेमंत और चिराग के साथ रहते हैं। दोनों की उम्र हो जाने के कारण एक रोज राजेश विद्या से कहता है,
अब दोनों लड़कों की शादी करके हम भी फ्री हो जाते हैं। हमारी भी उम्र हो गई है। पता नहीं कब भगवान का बुलावा आ जाए, फिर हमारे बच्चों को कौन देखेगा।
हाँ जी, बात तो सही है। अब देखिए अपने बेटों के लिए लड़की। राजेश अपने दोनों बेटे हेमंत और चिराग के लिए लड़की देखने लगता है, लेकिन एक भी लड़की उसे पसंद नहीं आती। एक दिन राजेश शिव मंदिर में जाकर बैठ जाता है।
हे भोलेनाथ, तूने मुझे सब कुछ दिया है, अब बहू भी दे देता। आज मैं तेरी चौखट से खाली हाथ नहीं जाऊंगा।
राजेश जैसे ही मंदिर में माथा टेकता है, वैसे ही श्यामलाल का फोन आ जाता है और वो कहता है,
मैंने सुना है आप अपने बेटों की शादी के लिए लड़की देख रहे हैं। देखिए मेरी दो बेटियां हैं, नीतू और आकांक्षा। मैं भी उनके लिए लड़का देख रहा हूँ।
अरे फिर देर किस बात की, आज ही हम मिलते हैं।
ठीक है जी, तो शाम को मिलते हैं।
राजेश हाथ जोड़ते हुए कहता है,
भगवान तेरी लीला अपरंपार है, आज ये रिश्ता बस हो जाए, मेरी सारी चिंता दूर हो जाएगी।
शाम में राजेश और विद्या श्यामलाल के घर जाते हैं और दोनों बेटों के लिए उनकी दोनों बेटियों को पसंद कर रिश्ता फाइनल कर लेते हैं।
अब मैं निश्चिंत हो गया। मेरी दोनों बेटी एक ही घर में जा रही है, इससे अच्छी बात क्या हो सकती है।
अगले महीने नीतू के साथ हेमंत और चिराग के साथ आकांक्षा की शादी हो जाती है और दोनों नीतू और आकांक्षा बहू बनकर विद्या के घर आ जाती हैं। आने के साथ ही दोनों बहन घर की जिम्मेदारी उठा लेती है। सुबह पहले दोनों उठकर घर की साफ सफाई कर नहा धोकर रसोई में लग जाती है और आठ बजते बजते नाश्ता बनाकर सबको दे देती है।
आज तो इतनी जल्दी नाश्ता मिल गया। वही ना, नहीं तो दस बजे से पहले कभी नाश्ता नहीं मिलता था।
हाँ हाँ, अभी तक तो तुम दोनों भूखे ही रहते थे ना।
<laughs> ऐसा नहीं है माँ।
हेमंत और चिराग की बातें सुनकर विद्या को बहुओं पर गुस्सा आने लगता है, लेकिन वो कुछ कहे बिना उठकर अपने कमरे में चली जाती है। शादी के बाद चिराग और हेमंत अपनी लाइफ में बिजी हो जाते हैं। दिन बीतने लगते हैं और एक शाम हेमंत नीतू को दुकान से कॉल करके कहता है,
तुम दस मिनट में तैयार रहना, मैं घर आ रहा हूँ, हम पिक्चर देखने चलते हैं।
अभी इतनी जल्दी कैसे? मैंने रात का खाना भी नहीं बनाया।
अरे खाना वाना छोड़ो, जब तुम आई नहीं थी तब सब कैसे होता था। मैं आ रहा हूँ लेने, तैयार रहना।
नीतू तैयार होने लगती है। क्या करूं मैं, अगर नहीं गई तो ये गुस्सा हो जाएंगे। हेमंत घर आता है और विद्या को बिना पूछे ही घर से नीतू को लेकर चला जाता है। थोड़ी देर बाद चिराग भी अपने ऑफिस से आ जाता है और आकांक्षा से कहता है,
मैं तो भूल ही गया था कि आज एक पार्टी में जाना है, झट से रेडी हो जाओ।
अरे पर मम्मी से पूछ लेती हो ना एक बार, मैंने खाना भी नहीं बनाया रात का।
अरे ये सब पूछा पूछी करने की कोई ज़रूरत नहीं है, इतना टाइम भी नहीं है। आज अगर तुम मेरे साथ नहीं गई तो तुम्हें अपने साथ मैं कभी नहीं ले जाऊंगा। हाँ।
ओफो, चल रही हूँ ना बाबा, दोपहर का खाना वैसे ही पड़ा है, मम्मी जी और पापा जी का हो जाएगा। आकांक्षा तैयार होकर चिराग के साथ पार्टी में चली जाती है। इधर जब राजेश दुकान से घर आता है तब विद्या बहुओं को आवाज देते हुए कहती है,
नीतू चाय बना दो। आकांक्षा मेरी दवाई का वक्त हो गया है, गर्म पानी के साथ दवाई दे देना।
थोड़ी देर तक आवाज ना आने पर विद्या कमरे से बाहर आकर देखती है तो कोई भी घर में नहीं था। गुस्से में वो राजेश से कहती है,
देखा जी आपने, दोनों ने आते ही मेरे बेटों को अपने वश में कर लिया। इनके आने के बाद से मेरे बेटे मुझे टाइम तक नहीं देते, सब बहुओं का किया धरा है।
अरे ऐसा भी तो हो सकता है ना कि तुम्हारे बेटे ही बदल गए हो।
मैं अपने बच्चों को जानती हूँ, ये सब नीतू और आकांक्षा का ही किया कराया है।
अगले दिन विद्या की दवाई खत्म हो जाती है और वो नीतू से कहती है,
बहू हेमंत से कह देना कि आते वक्त मेरी दवाइयाँ लेता आए।
जी मम्मी जी। नीतू उसी वक्त हेमंत को फोन करके दवाई लाने को कह देती है, लेकिन रात को हेमंत बिना दवाई घर आ जाता है। मम्मी जी की दवाइयाँ कहाँ हैं?
ओह शिट, मैं तो भूल ही गया, कल पक्का ला दूंगा।
नीतू जाकर विद्या से कह देती है और विद्या मन ही मन कहती है,
मुझे सब पता है, ये सब तेरा किया धरा है बहू, तूने हेमंत से दवाई लाने को कहा ही नहीं होगा।
अगले दिन विद्या की पड़ोसन उससे मिलने आती है।
तेरी किस्मत बहुत अच्छी है विद्या, जो तुझे ऐसी बहू मिली है।
क्या खाक अच्छी है, आते ही मेरे बेटों को मुझसे दूर कर दिया दोनों ने। कल मैंने अपनी दवाई के लिए कहा था, लेकिन मजाल है कि नीतू बोल दे हेमंत से कि मेरी दवाइयाँ नहीं है। ये सब ना बहू का किया धरा है।
अरे ऐसा भी तो हो सकता है ना कि तेरे बेटे ही बदल गए हो।
मेरे बेटे नहीं बदल सकते, मैं उन्हें अच्छे से जानती हूँ।
इधर चिराग आकांक्षा से कहता है,
ये हॉल का डिजाइनिंग चेंज करना होगा, सोफा यहाँ से हटाकर कहीं और लगाते हैं।
ये तो मम्मी जी का लगवाया हुआ है ना, वो गुस्सा करेंगी तो?
अरे कुछ नहीं होगा, मम्मी को मैं देख लूंगा।
आकांक्षा सोफा हटा देती है। जैसे ही विद्या सब कुछ देखती है तो चिल्लाते हुए कहती है,
क्या है ये सब? हाँ? ये सब दोनों बहुओं का किया कराया है। जब से दोनों आई हैं मेरे दोनों बेटे मुझसे दूर हो गए हैं।
मम्मी जी ये मैंने इनके कहने से किया है, मैं सच कह रही हूँ।
करती सब कुछ तुम दोनों हो और नाम मेरे बेटों का लगा देती हो। मेरे बेटे मुझसे बहुत प्यार करते हैं। सोफा वापस हॉल में उसी जगह लग जाना चाहिए।
जी मम्मी जी। आकांक्षा नीतू से कहती है, दीदी अब मैं क्या करूं, तुम ही मेरी मदद करो। अरे सोफा वापस हॉल में लगा देते हैं, आखिर मम्मी जी ही तो इस घर की बड़ी हैं। नीतू और आकांक्षा मिलकर हॉल में सोफा वापस लगा देती हैं। रात को जब हेमंत और चिराग घर आते हैं तब सोफा वापस हॉल में देखकर चिराग कहता है,
ये सब क्या है आकांक्षा? ये सोफा यहाँ वापस किसने लगाया?
सही में सोफा घर के लुक को खराब कर रहा है, इसे हटाओ यहाँ से।
देखिए हमने मम्मी जी के कहने पर सोफा वापस यहाँ लगाया है।
माँ भी ना गजब करती है कभी कभी, कुछ तो समझना चाहिए।
ये सब विद्या सुन लेती है, उसकी आंखें भर आती है।
ये मेरी बहुओं ने नहीं, मेरे बेटों ने किया है। मेरे बेटे बदल गए हैं और मैं हमेशा अपनी बहुओं को जिम्मेदार मानती रही। किसी ने सच ही कहा है, बीवी के आने के बाद बेटे बदल जाते हैं, पर इसमें मेरी बहुओं की कोई गलती नहीं है।
मैंने तो तुमसे पहले ही कहा था कि सौभाग्य से ऐसी बहुएं मिलती हैं। जब अपने बेटों में ही कमी है तो तुम क्या कर सकती हो?
उधर आकांक्षा कहती है, ये सोफा मम्मी जी से पूछ कर ही हटेगा यहाँ से। इतने दिनों तक उन्हीं ने घर को चलाया है, आप लोगों के पास तो टाइम ही नहीं रहता। सोफा यहाँ से हट तो जाएगा, लेकिन इसकी जगह कुछ और आ भी नहीं पाएगा।
अब हम इस घर के मालिक हैं, माँ से क्या पूछना, वो बूढ़ी हो गई हैं।
ये क्या कह रहे हैं आप? वो आपकी माँ है, अभी तक उन्होंने ही आपका ख्याल रखा और आप दोनों उनके लिए ऐसा कह रहे हैं। आप लोग ना सच में बदल गए हैं। जिस माँ ने आपकी खुशी के लिए सब कुछ कुर्बान कर दिया, आप दोनों उसी माँ की इज्जत करना भूल गए। लेकिन मैं अपनी सासू माँ के साथ कुछ गलत नहीं होने दूंगी। इस घर में वही होगा जो मम्मी जी चाहेंगी। तभी वहां राकेश और विद्या आ जाते हैं। हेमंत और चिराग विद्या के पास जाकर माफी मांगते हुए कहते हैं,
माँ, शादी होते ही हम खुद को बहुत बड़ा समझने लगे थे।
इन सब में हम ये भूल गए कि आपके बिना सब अधूरा है। बच्चे चाहे कितने भी बड़े हो जाए, माँ बाप के लिए हमेशा बच्चे ही रहते हैं।
हमें माफ नहीं करोगी माँ?
गलती बस तुम दोनों ने नहीं की, मैंने भी की है। मैं हमेशा कहती रही बहुओं ने किया है, बहुओं ने किया है, लेकिन जो कुछ भी हो रहा था वो मेरे बेटों ने किया था। मुझे माफ़ कर दो मेरी बेटियों, तुम जैसी बहुएं हो तो बेटे कभी माँ से दूर जा ही नहीं सकते।
तभी राजेश कहता है,
अब तुम्हारी माँ हमेशा कहेगी ये सब मेरे बेटों ने किया है।
<laughs> आप भी ना जी।
सब हंसने लगते हैं। नीतू और आकांक्षा के कारण चिराग और हेमंत वापस अपनी माँ के आंचल में आ जाते हैं।